हेलो इस्टेंज आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे क्लास 11 के से लेवर से कॉंप्लेक्स नमबर चैक्टर की एक ऐसी संख्या जिसते हम लोग अपरी लीं को लेजिते हैं हम लोगों तो मिलता है कॉंप्लेक्श नंबर हमको क्यों परे क्या ज्रोय कोि यह इन रहत चीज़ों को जानेंगे लोग उसके लिए थोड़ा से हम लोग पीछे जाके एक बार वास्पिक संख्याओं को जिसको हम लोग इंग्लिस में रियल नमर्स करते हैं उसको जानेंगे और उन सारे पोइंट्स को जानेंगे जो जो कॉंफ्लिक्स नंब्र के लिए जरूरत है जिसके जरूरत हम लोगे परेगी कॉंफ्लेंग समस्य के पहले प क्या हैं वास्पिक संख्याओं क्या हैं वैसे अपनों को बताया जाता था है कि परेलें वी ओन मा ठीजो जो नंबर diab头 होते हैं उनके सेट को हम रियल करते हैं आप ऐसे भी का देते हैं कि जिसको आप रियल नंबर लाइन पर जिसको आप संखिया रेखा पर रिपर्जिंट कर सके वह रियल नंबर हैं हम लोग थोड़ा सा उसको अप प्रैक्टिकल ही समझते हैं लोग जैसे अगर कोई संख्या आपके पास है मैंने भोल दिया कि रूट फाइव और आपसे पूछा कि यह वास्ट्रिक संख्या है या नहीं है तो फिर आपको बेफनिशन परेमिक याद करना परेगा फिर परेमिक हो जाके उसके प्रोपरेटिज अपरेमिक उन सबको अप्लाइब करना होगा कि यह रूट फाइब वो आइदर रेशनल में होना चाहिए या उसका स्क्वेर करने के बाद रिजल्ट आपको मिला 25 यहां दो तरह के आउटपुट्स अगर हमको मिलते हैं या तो हमको सुन्य या हमको पोजिटिव आउटपुट्स अगर इन दोनों में से कोई एक आउटपुट्स हमको मिलता है स्क्वेरिक करने के बाद अगर किसी क्या को हम स्क्वेर करते हैं और स्क्वेरिक करने के बाद अगर हमको इन दोनों में से कोई एक आउटपुट मिलता है एदर जीरो और पोजीटिव निगेटिव आउटपुट नहीं मिलना चाहिए बस यहां पर जब निगेटिव निगेटिव नंबर आप इसको कह त fen Protestant मिलता है नज ना का थे निगेटिव नगीठिव थोड़ा सर् menor Exam 2 के वांतनों मिलना नीगेटिव डेंटिव पोजीटिव न नीगेटिव का मतलब पोजीटिव नहीं होता है नन निगेटिव का मतलब होता है नट निगेटिव तो यहां फिर लोग क्या लिखेंगे means means not negative नट निगेटिव वे संख्याएं जो निगेटिव नहीं है नन निगेटिव का हलाप भी है अफिर कौन में कौन वों से आएगा यह जितने भी पोजीटिव नंबर से वो सारे आ जाएंगे बस नीगेटिव नहीं यहीं होना चाइए जनरली क्या होता है non-negative सुनते हैं आपके दिमाग में आ जाता है positive, बिल्कुल नहीं, non-negative मैंने बताया non-negative does not mean positive, इसका मतलब positive नहीं होता है, बिल्कुल ऐसा नहीं सुनता है, कि अगर कहीं सुने तो positive उसका अर्ट निकाल लाए, non-negative का मतलब होता है, not negative, negative नहीं होना चाहिए, बाकी कुछ भ है तो जब positive numbers के सांथ उसके सेट के सांथ आप जब 0 को समलित कर देते हैं तो बन जाता है non-negative real numbers का सेट या सिर्फ non-negative आपकर सकते हैं या अपर non-negative numbers तो अगर किसी संख्या को आप square करते हैं ओके और after squaring if we get a non-negative output अगर हमको squaring करने के बार हमको एक non-negative output प्राप्त होता है then that number is called a real number तब उसे हम बोलते हैं वास्तविक संख्या जैसे मैंने बोला 5 को जब मैंने square किया तो हमको क्या मिला 25 हमको एक positive output मिला यहां के positive output मिला अगर हमने minus 1 by 2 को square किया तो हमको क्या मिलेगा 1 by 4 मिलेगा यह भी एक positive output है अगर हमने यहां पे 0 को square किया तो हमको 0 मिलेगा which is neither negative nor positive जो न तो negative है न पोजीटिव है अगर हम लोगों यहां पे root 5 को square root minus root अगर लेते हैं negative लेते हैं अगर हम इसका square करते हैं अगर square के बाद हमको जो output प्राप्त होता है वो अगर positive मिलता है या सुन्य मिलता है जिसको हम non negative बोलेंगे non negative output बोलेंगे तो अगर हमें non negative output प्राप्त होता है तो उस numbers को हम बोलते हैं जो real नहीं है उन्हीं क्या बोलेंगे क्या ऐसी भी किसी संख्या का existence है जिसको हम स्क्रेइल करें तो हम वे numbers रहेंगे जिनको squaring करने के बाद हमें either सुने प्राप्थ हो या फिर हमको positive output प्राप्थ हो तब यहां पर बात आती है कि जब वे numbers जिनको squaring करें and after squaring हमको अगर negative output प्राप्थ होता है if we get negative output तो उस number को हम क्या कहेंगे तो उस number के लिए हम लोगों ने यूज किया imagine नरी number जो कि real के endo की बात अगर हम करें real के विपिरारत अगर हम विपिरारत सब्दी की बात करें तो क्या आएगा इमेजिन नरी कालपनिक वास्तविक का उल्टा हम लोग क्या ग्या यूज करते आग कालपनिक तो जो शं Dare संख्या रील नहीं है वास्तिविक नहीं है उसके संख्या के लिए हम लोगों लोगों ने root under minus 5 ले लिया अगर root के अंदर कोई negative number हमने ले लिया और कब अगर हम उसका square करते हैं तो result हमको मिलेगा negative हमको यहाँ पर result मिलेगा वो negative मिलेगा यहाँ पर देखे negative output हमको मिला negative output तो ऐसी संख्या का existence अस्तितु है जिसका square करने के बाद हमको result negative मिला तब बात आती है कि तब ऐसे numbers को क्या तो हम लोगों ने उसके endo, real के endo के रुप में यूज कर लिया imaginary कालपनिक संख्याएं अब रही बात इन कालपनिक संख्याओं की कहानी थोड़ा सा इधर से भी तरह से तब ऐसे भी समझते हैं कि सिंपल पाले ये समझे कि आपने सुना होगा ना ये कहोद की आवश्यक्ता ही अविस्कार की जनर्लिक होती हैं तो जैसे जैसे हमारी आवश्यक्ता बरती जाती हैं हम वैसे वैसे अविस्कार करते जाते हैं ऐसा कुछ नहीं है कि real number, natural number, rational number rational number, integers सबकुछ एक दिन उपर से इस्वर ने भविस्सेबानी करी और हम लोगों के बीच में लाके उरेदी ऐसा नहीं रहा जैसे जैसे हम लोगों की आवश्यक्ताएं बरती गई वैसे वैसे हम लोगों ने संख्याओं का नामकरन, उनके लिए symbolic representation हम लोग देते गए हम लोग करते गए याद कीजिए आप लोगों ने पढ़ा होगा कि जब आदी मानो जब जंगलों में अपना सिकार मतलब गुजरवशन करते थे और सिकार के लिए जाते थे उसमें उनको गिंदी नहीं आते थी उनको पता ही नहीं था कि काउंटिंग क्या होते है गिंदी क्या होते है धीरे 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 उन्होंने जब खुद को विक्सित किया तो उनको ने पथरों पर लकीर खीचना सुरू किया अगर एक जाता था तो एक लकीर, दूसरा जाता था दूसरा लकीर, तीसरा जाता था तीसरा लकीर, चौथा जाता था चौथा लकीर, इस तरह से वो लकीर खीशते थे और भेज़ते थे सिकार के, या जाते थे जब वापस आते थे, अगर एक वापस आता था, तो एक लकीर मिटा देते थे, दूसरा वापस आता था, दूसरा लकीर मिटा देते थे, तिसरा आता था, तिसरा लकीर मिटा देते थे, चौथा दिया गया, चौथा लकीर मिटा देते थे, अगर एक लकीर मही मिटा तो उनको सबसे पहले हम लोग के बीच में काउंटिंग नंबर 1 2 3 4 5 6 ठीक है नाइन तक जिसको हम लोग प्राकिट संख्या करते हैं प्राकिट संख्या एक से लेके नौ तक लेकिन ही तो पहले आगे हैं उस समय काउंटिंग तो आश्रान होगे जनरलीस को कहा जाता है कि प्रक्रति द अब करते हैं नाइकर फिर जाते ते फिर 9 यह गूफ बना यह फिर सेकेंड करते थे पे फिर सवागरें तक हमारे बीच में हमको जरूरत पर चुकी बरी बरी कता है अगर संख्याओं को काउंटिंग संख्याओं की गिंती अगर करने होती थी तो हमको फिर महां पर नाइं तब करना को सिवर नहीं था अब सुचिए कि अगर हमारे पास जब केवल प्राकिर्थ संख्या था जब उसने सामिल हो गया तो पूर्ण संख्या बन गया वह अगर नेचुरल नंबर के सेट से हम बात करें अगर हमारे पास यह इक्विएशन है एक्स पलस वन इस इकवल तो जीरो तो क्या नेचुरल नंबर के सेट में कोई ऐसी संख्या है जो इस समिकरल को संतुष्ट कर रहा हो नहीं चुकि आप नेचुरल नंबर की जब बात करेंगे या पूर्ण संख्याओं के समुच्च की ही बात करें अगर आप 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, dot, dot अगर आप बात करते हैं तो क्या इस में से कोई ऐसी संख्या है जिसको हम अगर LHS में X के भैलू के लिए पुट करें X के बतले में आप नहीं है इसका मतलब अगर हम बात करें पूर्ण संख्याओं के समुच्च या सिर्फ अगर प्राक्रित संख्याओं नेचुरल नंबर के सेट की बात करें तो उनमें जितनी भी संख्या है उनमें से कोई भी संख्या इस इक्विशन का सोलूस्त नहीं है ठीक है अब र से सर्फ करें तब जाके हमारे हम लोग के बीच में निगेटीव नमबर आया तो हम लोग ने इसकी सॉलूशन को यहां पे x is equal to minus 1 हम लोग solution दे पाए x is equal to minus 1 यह minus 1 solution तब मिला जब negative number से हम लोग introduce हुए परिचित हुए अब हमारे पास 2x plus 1 is equal to 0 या 2x minus 1 is equal to 0 अगर 2x minus 1 is equal to 0 अगर ऐसे समी करण ऐसे हमारे पास आते थे तो क्या हम सॉलूशन इसका निकाल पाते थे बिल्कुल नहीं क्योंकि हमारे पास उस वक्त rational number नहीं था हमारे पास natural number आ गया हमारे पास whole numbers के सेट तयार हो गया सुनिये सामिल होने के बार negative number आ गया लेकिन हमी तक rational number नहीं है तो फिर ऐसे equations में हमको परेसानी होने लगी क्योंकि यहां पर जो आप x का value निकालते हैं वो तो 1 by 2 आता है जो कि एक rational है और rational का सेट हमारे पास था नहीं अगे बढ़ते चले गए इस तरह से आगे बढ़ते चले गए इस तरह से हमलों का का रहा बढ़ता रहा हम लोग के बीच में नहीं संख्याओं का आगमन होता रहा इसी कड़ी में हम लोग के बीच में जब एक एक इक्विशन आया शस्क्वेयर इसलब करने की चाहिएं समी जर। बलंबे अंतर्याओं तक जब ऐसे एक्विशन भी संण नॉप मिलनिलेस यह इन उस इसको कहा कि नहीं इसका कोई solution नहीं है बाद में जब आवाज सेक्टा परी तो फिर हम लोग ने इस पर काम करना सुरू किया काम करना सुरू किया फिर हम लोग को कोई से संख्या करने पर हमको निगेटिव आउट पूट मिल गया तो फिर तो वो इमिजिनरी नंबर के कटेक्टिवें चला गया यहीं से इन इसे निगेटिवा थो जब आप की बात हुई कि x square plus 1 is equal to 0 थे x square is equal to minus 1 तो हुगा कि x square यहां पर square करने कोई ऐसा x का value हम रखें जिसका result negative आ है तो possible है क्या real number के state में real number के परिवार में ऐसी कोई संख्या नहीं थी कोई ऐसा number नहीं था जिसको अपर square करें और result negative आ है तब जाके यहीं पर imaginary number का आग्मण हुआ और उस समय के एक mathematician थे जिनको यूलर के नाम से जाना जाता था यूलर शाहव ने इस minus 1 के लिए एक symbol यूज किया और उन्होंने उस symbol को बोला आयोटा उन्होंने एक symbol यूज किया आई ठीके आई और बोला उन्होंने कि अगर हम यह imagination पर अधारित है कलपना पर अधारित है और imagination का पहला लेटर जब आप imagination लिखते हैं तो वही से उन्होंने आई यूज किया imagination और उन्होंने बोला कि अगर i is equal to root under minus 1 हम यूज कर लेते हैं तो हम ऐसे equations को solve कर पाएंगे और इसका नाम हमने दिया आयोटा इसको हम लोगोंने बोला आयोटा अब देखिए ऐसे equations को कैसे हमने solve किया ध्यान दीजिएगा xa square plus 1 is equal to 0 then apply xa square is equal to minus 1 और यहाँ पे minus 1 की अगर बात करें ध्यान दीजिए अग minus 1 के लिए उन्होंने use कर लिया i square और तब उन्होंने लिखा x is equal to plus minus i और देखिए ऐसी equations का solution की हम लोगोंने निकाला but not in the state of real numbers real number के state में नहीं निकाला हम लोगोंने एक ऐसी संख्या एक नई संख्या का पोस्तित्व में लाया जो real number की परिवार से बिल्कुल अलग था जो real के property को follow नहीं करता था जिसको हम लोगोंने इमेजनरी नमबर बोला जिसको denote किया गया जिसके unit अगर हम यहां पे unit symbol की बार करें यहां के कहा गया minus 1 यहां पर हम लोगोंने जो root minus 1 लिया यह आई क्या है minus 1 minus 1 negative of unity का square root इसको हम लोगोंने है इस से root किया जिसको बोला क्या गया आयोता एक बार फिर बोलेंगे इस symbol को क्या बोला गया आयोता और इसका value कितना root under minus 1 और यहां पर इसको हम लोगोंने जब square किया दोनों तरफ हमको कितना मिला I square is equal to minus 1 और जब minus 1 हमको मिला हम लोगोंने मतलब I मिला तब हम लोगोंने ऐसे sum करनों को भी हल करना शुरू कर दिया और ऐसे sum करन ऐसे equations का solution आया वो imaginary number के set से आना शुर अब जब real plus imaginary जब दोनों को एक साथ combine किया गया तो वहां से पैड़ा हुआ complex numbers तो हम बात करेंगे complex numbers के बारे में लेकिन चुकि आज का ये video class हम लोगोंने लिया है सिर्फ imaginary number के introduction के रूप में तो अब हम यहां से सुरू करेंगे powers of iota powers of iota देखें चुकि यहां पे जो i है आ अगर i हम लोगों ने लिया तो i का value कितना root under minus 1 के लिए root of negative of 1 के लिए हम लोगों ने यहां पर symbol क्या use कर लिया i अगर हम लोगोंने दोनों तरफ square कर दिया तो value कितना हो गया minus 1 अब ध्यान देजिए अगर हम i cubed की बात करें यहां पर अगर degrees का 3 हो जाए तो हम क्या करेंगे लोग तो यहां पर इसको में लिख सकते है i square into i i cubed को लिख सकते है i square चुकि आपको पता ना base same रहता है product में तो degree add हो जाता है तो यहां पर degree add हो जाएगा 1,2,3 हो जाएगा यहां पर और बताए i squared का value कितना minus 1 into कितना i so result will be equal to minus i अगर हम लोगोंने यहां पर i to the power 4 ले लिया तो अब यहां पर i का degree 2 करके आउसका degree हम 2 कर सकते हैं 2,2,4 clear अब बताए i square का value कितना minus 1 हुआ minus 1 का square करेंगे तो value कितना होगा यहां पर 1 इस तरह से आप अगर i to the power अगर हमको 9 लेना होगा तब भी हम इसका value निकाल सकते हैं कैसे आपको value i square का मिल चुका है सब को in terms of i square convert करके अब वहां से value ले लिजी असानी से i square का degree अगर हम 4 कर देंगे तो 4 हो जाए लेकिन है तो 9 हमारे पास तो into i कर देते हैं एक डिक्री आट हो जाएगा 9 हो जाएगा अब यहां पर दीकिए i square करेंगे कितना minus 1 minus 1 का power 4 into कितना i minus 1 का degree 4 है plus 1 हो जाएगा और plus 1 को i से multiply करेंगे तो result कितना है अगर i का degree आप यहां पर 21 ले लेते हैं तब भी कोई लफ़रा नहीं है आप यहां पर i का square कर दीजे और i के square करने के बाद degree 10 ले लिजे अब 10 to 20 10 दूनी 20 और अगर into i कर देते हैं तो 20 और 21 हो जाएगा अब यहां पर देख लेते हैं i square का value कितना minus 1 minus 1 का power 10 into कितना i value कितना हो जाएगा यहां पर 1 into i result हो जाएगा i अपर हम लोगों यहां पर i to the power 50 कर दिया तो कोई लफ़रा नहीं है i square उसका degree हम 25 कर देंगे और अगर यहां पर i square के value की बाद करें तो minus 1 और उसका value 25 तो result हो जाएगा minus 1 कितने भी बड़े degree को आप उठा लीजे कितने भी बड़े degree को और उसका आप भैल निकाल सकते हैं iota की कितने भी बड़े degree को लेकर आप उसका value निकाल सकते हैं ध्याने चाहिए अगर हमने यहां पी बूला यह i का degree 190 अगर 119 कर दिया हो तो क्या करेंगे तो सबसे पहले i square कर देते हैं और देखते हैं कि i square के बाद उसका degree कितना लेक्ट जो इसके नजदीक हो थोड़ा एक कम हो या एक ज्यादा हो तो कितना हो जाएगा अगर हम यहां पे पर देते हैं 56 तो 56 तूजा 112 हो जाएगा अगर 57 58 तो कितना हो जाएगा आट-जूनी चुलदा 59 कर देते माइनस वन और मायनस सों और इनक बाता आई है , और मीवित के ऊसलेध सिख को इसको इसको एकुस रज़ा आप समझेंगे यह बागता सकते हैं idol camera , Rudolph a distance वह बन्हुंडेünde पूसरों के लिए एक तेकनिक धुछाँ समझे MALE dengan पावर्स की बात करी है सिर्फ पोजिटिव अगर निगेटिव लेते हैं तब भी कोई लफ रागी है जैसे अगर आपने यहां पर ले लिया आई का डिग्री माइनस 5 कोई दिक कर नहीं है तो आप यहां पर लिख सकते हैं एक डिग्री 5 हो जाएगा अब यहां पर देखिए 1y i2 का माइनस 1 का i2 करेंगे तो 1 अब 1 को जब i से मल्टिप्लाई करेंगे तो i उपर नीचे आप i से मल्टिप्लाई कर दीजें कर सकते हैं i से मल्टिप्लाई कीजिए तो i into 1 i और i into i i2 हो जाएगा आपको पता है i2 कितना होता है माइनस 1 होता है तो हम यहां पर लिखेंगे i divided by minus 1 is equal to minus 1 कोई परेशानी नहीं तो अगर डिग्री निगेटिव आए तब भी डिग्री पोजीटिव आए तब भी कहीं कोई परेशानी होगी अब हुम हम यहां पर देखें कि थुरा सा इसके टेक्निक टीकन कि कुछ ट्रिक्स के कि हम इसके डिग्री को कैसे अगर बड़े बड़े डिग्री होगे तो हम कैसे उसको निकाल पाएंगे बह isn't that के से आधे कुछ सी कोई को से क्रम करने के बाद अगर इस ऑगर जीरू आता ता है बटतने जो गएल्ट 4 का multiple है, तो वहाँ पे value कितना हुगा, 1, अगर यहाँ पे i के degree को आपने 4 से divide किया, और remainder 1 आ गया, remainder कितना आ गया, 1, तो value हम लिखेंगे i, अगर हम i के degree को 4 से divide करेंगे, और remainder 2 आ गया, तो value लिखेंगे हम minus 1, और अगर i के degree को हमने 4 से divide किया, और remainder 3 आ गया, तो भैलो लिखेंगे हम minus आई, ये चार बातों को याद रखना है, ये चार points है, ये को याद रखना है, पहतर ही तरी से, क्योंकि 4 से divide करने पर, जब आप 4 से divide करेंगे, तो remainder 4 नहीं आ सकता है, 4 से divide करने पर remainder 4 क्रों कौन से आएंगे, आइडर 0 आएगा, या 1 आएगा, या 2 आएगा, या 3 आएगा, 4 से divide करने पर 4 कभी remainder नहीं आएगा, तो ये जब 4 से divide करेंगे, तो remainder क्या क्या सुन नहीं, 1, 2 और 3, और उसके corresponding result हमको क्या मिलेगा, 1, I, minus 1, minus I, अब अगर हमने बोल दि 2, 20 का value बताईए, तो हम क्या करेंगे, 2, 20 को divide कर देंगे, कितना से 4 से, और देखे लेंगे, 5, 4, 20, यहाँ पर 2, 0, 5, 4, 20, यहाँ पर remainder कितना आगया, 0, तो remainder जब 0 आया, तो हमने इसका value कितना देखा, remainder 0 तो भैलू कितना, अगर हमने यहाँ पर लिखा, I का degree, मैंने 11, 25 कर दिया, कि भाई मुझे इसका value बताना है, तो कुछ नहीं करना है, 11, 25 को आप कितना से divide करेंगे, 4 से, 4, 2, 0, 8, 3 remainder, यहाँ पर देख लिजे, और उसके बार minus करेंगे, तो 3 आएगा ना, जी, उसके बार 2, कितना हो जाएगा, 8, 4, 0, 32, cancel, फिर कितना यहाँ पर 5, 5, 2, 2, 2, 4 हो जाएगा, यहाँ पर, remainder कितना आगे, 1, यहाँ पर टेक लिजे, remainder कितना आगे, 1, जब remainder 1 आगया, तो हमको result क्या देना होगा, I, तो इसका value कितना हो जाएगा, I, तो इस तरह से, हम आसानी से, इस तरह से, हम आसानी से, I की कितने भी बढ़े degree के लिए, हम value निकाल के लिए, अब इसके साथ, एक चीज़ और यहाँ रखना है, आपको यहाँ पर, note में, कि अगर, I का डिगरी, हम 0 कर दें, तो value कितना होगा, 1, I का डिगरी, 0, value कितना होगा, 1, और अगर, I का डिगरी, 4 consecutive numbers, 4 लागातार, तो इसका value हो जाएगा, 0, जैसे, अगर, I का डिगरी, हमने 2 कर दिया, प्लस, I का डिगरी, 3, प्लस, I का डिगरी, 4, प्लस, I का डिगरी, 5, तो value कितना होगा, 0, अब यह नहीं, दोस नहीं, आपको कहीं से 4, 2 degree लागातार, ले लिजे, I का, ओके, और उसका स्थम कितना हो जाएगा, सुने, जैसे, I का डिगरी, मैं N पलस, I का डिगरी, N पलस, 1 पलस, I का डिगरी, N पलस, 2, पलस, I का डिगरी, N पलस, 3 कर दे, तो value कितना मिलेगा, हमको 0, तो यह जो चोटी-चोटी बाते हो इंको याद रखना है, यह आयोटा से related points है, मैंने बोला I का डिगरी 0, value कितना वै, I का डिगरी, अगर हम 4 लगा 1 अगर 1 आता है तो I, 2 आता है तो minus one, 3 आता है तो minus I, इस तरह से हम आसानी से I कि किसे भी लिगरी को निकाल सकते हैं, आज ये जो मैंने आप लोगं को बात करें, चोकि मैंने आप लोगं को real numbers के बारे में बताया था, उसके लिए जल्वत क्या है, real numbers की तो मैंने बता दिया, कोई भी number, दुनिया का कोई भी number आप उसको square कीजिए, कितना असान है, एक बार आप समझ दीजिएगा, फिर कभी आपको real के प्रति, बहुत ज़्यादा जद्व ज़्याद नहीं करने पड़ेगी, किसी number को उठाईए, उसका square कर दिजिए, result negative आगया, तो real नहीं है, result negative नहीं आया, तो real है, clear, अगर किसी number का square करने के बाद result negative, तो not real, और negative नहीं है, तो real, clear हुआ, दूसरी बार, अगर हमने बोला कि imaginary number, तो real के बाद, मतलब ऐसे करें कि real की दुनिया से बाहर भी किसी number का existence है क्या, तो उसको हम लोगों ने देखा कि है, और उसको हम लोगों ने नाम दिया, imaginary number, imaginary number, जिसको हम लोगों ने आई से लिनूट किया, root under minus 1, जिसको हम लोगों पतलब कोई भी number, वो हमारा यहां पर एक तरह से कह सकते है, कि root under minus 5, इसको तो अब आई से लिनूट नहीं न कर सकते हैं, तो यहां पर आप क्या लिखेंगे, 5 into minus 1, तो यहां पर क्या लिखेंगे, root 5 into root minus 1, लिख सकते हैं, तो root 5 into minus 1 का भायरूट कितना हो गया, root 5, जो number जिसमें i सामिल है, वे सारे numbers, इमेजनरी numbers, बात को करने हैं, जैसे कि root under minus, मैंने यहां पर 100 कर लिया, तो आप root under minus 100 को लिख सकते हैं, कितना 100 into minus 1, और यहां पर आपका भैलू हो जाएगा 100, 100 i into कितना root minus 1, इसका भैलू हो जाएगा 10 i into कितना i, मतलग 10 i, तो देखें, इसमें i सामिल है, आई सामिल है, तो यह इमेजनरी हुआ, तो यह रियल की दुनिया से बाहर का number है, जिसको आपने इमेजनरी कहा, i root under minus 1 को डिवोट करता है, इसको सबसे पहले यूलर साहब ने use किया था, इमेजनरी नमबर के लिए जो, next one, के लिए हम लोग ने use किया, तो उसको हम लोग ने क्या कहा, iota, powers of iota के बारे में मैंने पुरा description दिया, next video में हम लोग बात करेंगे, complex numbers के बारे में, what is the complex number, और क्या है complex number, और इसकी क्यों जरूरत पर ही हम लोगों को, what is the importance of complex numbers, तो यह सारी चीज़ें हम लोग बात करेंगे लोग, और मिलते हैं next video में, next topic के साथ, इन सारे introduction, जो मैंने बताया है introduction का बहतरी तरीके से देखिए, enjoy कीजिए, thank you.